आखिर सूरज किस चीज़ के चारो और चक्कर लगाता है? क्या ये अपनी एक्सिस पर भी गुमता है? आखिर कहा है हमारी मिलकी वे गैलक्सी का केंद्र? इन सारे सवालों के जबाब जानेंगे इस वुडियो में कई शताब्दियों तक माना जाता रहा है कि हमारे इस ब्रह्मान का केंद्र किवल धर्ती है? हमारी धर्ती के चारो और ही सारी चीज़ें चक्कर लगाती है सूरज और चांद धर्ती के चारो और चक्कर लगाते हैं लेकिन सन 1543 में पॉलेंड के एक एस्टोनमिस्ट निकॉलस कॉपनिकस ने विग्यान के इस चेत्र को पूरी तरह से बदल कर रख दिया उन्होंने बताया कि सूरज हमारे सौर मंडल का केंद्र है और सारें ग्रह इसके चारो और चक्कर लगाते हैं लेकिन सवाल उठता है कि आखिर वो ऐसा कौन सा केंद्र है जिसके चारो और हमारे सौरज के साथ साथ पूरा का पूरा सौर मंडल चक्कर लगाता है और हमारे सौर मंडल का 99 प्रतिशत वजन केवल सौरज का है जो कि धरती के मुकाबले 3 लाख गुना से भी जादा है जो कि पूरी तरह से हौट प्लाजमा से बना हुआ है इसमें 73 प्रतिशत हाइडोजन, 25 प्रतिशत हीलियम और बाकी का हिस्सा कार्बन, नियोन और ऑक्सिजन से बना हुआ है और इसकी चोड़ाई 13,91,400 किलोमेटर है अब अगर देखा जाएं तो ये हमारी धरती से 15 करोड किलोमेटर की दूरी पर है आपको बता दें कि ब्रह्मान में जब दो चीज़ें आपस में एक दूसरी के चक्कर लगाती है तो वो कभी भी एक दूसरी को केंदर नहीं मानती है उनके बीच में हमेशा एक बैरी सेंटर होता है बैरी सेंटर दोनों के बीच का ऐसा केंदर होता है जहां पर दोनों का कॉमन सेंटर ओफ मास होता है और जिस पिंड का मास सबसे ज़ादा होता है बैरी सेंटर उसके बहुत करीब होता है और हमारे सौर मंडल का सूरज के पास ही सबसे ज़ादा वजन है इसलिए हमारे सौर मंडल का बैरी सेंटर सूरज के पास ही है जोके उसकी सतह और केंदर के बीच में है और जिस प्रकार बाकी ग्रह सूरज का चक्कर लगाते हैं उसी तरह सूरज भी अपने प्लैनेट्स के चारो और चक्कर लगाता है लेकिन बैरी सेंटर सूरज के सबसे नस्दीक होने की वज़े से सूरज अपने अप में ही वाइबरेट करता हुआ दिखाई देता है और आपको जानकर हैरानी होगी कि सूरज के साथ साथ हमारे सौर मंडल के सारेगर है किसी बड़ी चीज के चारो और चक्कर लगाते हैं और वो है हमारे मिलकी वे गैलक्सी का केंदर जिसके चारो और सबी चीज़े गूमती हैं आपको बता दें कि मिल्की वे को ही हमारी गैलक्सी माना जाता है जिसका आकार कुछ इस तरह स्पारिल शेप में होता है और ये तना विशाल है कि इसके अंदर 400 अरब तारे पाए जाते हैं और इसलिए ये एक लाख प्रकाश वर्ष चोड़ा है जिसमें कई सारे सौर मंडल ह और हमारा सौर मंडल भी उन्हीं में से एक आता है जिसे पूरे मिल्की वे गैलक्सी में ढूड़ना काफी मुश्किल है लेकिन वैग्यानी को दोरा इसकी गड़ना की गई और वैग्यानी को ने बताया कि सूरज हमारी मिल्की वे गैलक्सी से 27,200 प्रकाश वर्ष की दूरी और जो कि सूरज की चारो और कैपिलेरीन और्बेट को फोलो करती है लेकिन सूरज इस तरह से चक्कर नहीं लगाता और सूरज का ये रेवलेशन कैपिलेरीन और्बेट को फोलो नहीं करता और ये अपने और्बेट में बड़े ही अजीबो गरीब तरीके से गूमता है या तो हमारा सूरज मिलके वे के चारो और रिवॉल्व करने के लिए 23 से 25 करोड सालों का वक्त लग जाता है और इस अंतराल को कौस्मिक एयर या फिर गैलेक्टिक एयर कहा जाता है लेकिन यहाँ पर यह सवाल उठता है कि आखिर सूरज अपने गैलेक्सी के चारो और सीथे कर क्यों नहीं लगाता अब इससे समझने के लिए हमें अपने प्लानेट की मोशन को समझना होगा हमारे सौर मंडल के सारे ग्रह सूरज के चारो और इसलिए चक्कर लगाते हैं क्योंकि सूरज के पास सबसे जादा ग्रेविटेशनल पुल है जिसके चलते यह सारे ग्रह अकर्शन बल पूरी तरह से लागू नहीं होता और वैज्यानी को का मानना है कि मिलकी वे का जादतर हिस्सा उसके स्टार्स और डार्क मेटर में बटा हुआ है और सूरज को अपने और्बेट में हमेशा सही कई सारे कृत्व अकर्शन बलों का सामना करना पड़ता है जिसके रास्ते में कई सारी मुसीबते आती हैं और यही सबसे बड़ी वजह है कि सूरज अपने मिलकी वे के चारों और सही से चक्कर नहीं लगा पाता लेकिन क्या होगा अगर कोई ब्लैक होल हमारे सौर मंडल में ही घुच जाता है और वो हमारे सूरज को ही निकल जाए इसे जा एसे ही रहसों के बारे में जानने के लिए किमती स्पेस को सबस्क्राइब करें